हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो का टॉपिक है एक नज़्म है जिसका ना, मतलब है और जिसका टॉपिक है barish ki dua, ठीक है। तो इसका हम इसको पहले नज़्म को पूरी पढ़ेंगे और इसके पढ़ने के बाद हम नज़्म का खुलासा पढ़ेंगे, ठीक है। और इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको नज़्म पूरे अच्छे से याद हो जाएगी। जब भी ये एग्ज़ाम आएगा तो आपको अच्छा आसानी से अच्छे मार्क्स मिलने में आपको मदद मिलेगी इस वीडियो के ज़रिए। तो पहले हम देखते हैं अल्फाज और मायने। दाता यानी कि देने वाला या खुदा, है ना। रहम, रहमत यानी कि करम या मेहरबानी। रंग जमाना एक मुहावरा यानी असर दिखाना, ठीक है। भाई वाह, आपने तो रंग जमा दिया, यानी कि आपका काफ़ी इफेक्ट पड़ा महफिल में या कहीं भी, ठीक है। या आप किसी के लिए हम बोलते हैं आप जहाँ जाते हैं वहाँ रंग जमा देते हैं, यानी कि काफ़ी अट्रैक्ट अट्रैक्शन पैदा कर देते हैं उस महफिल में या उस जगह जहाँ आप होते हैं। तो रंग जमाना यानी कि असर दिखाना, ठीक है, काफ़ी असर रहता है, ये है इसका कहना मतलब। परचम यानी झंडा, दाग यानी धब्बा, मुराद दुख दर्द, ठीक है। यहाँ पे दाग का मतलब है दुख दर्द भी है, ठीक है। सिला यानी बदला, सिला यहाँ पे स्वाद से लिखा है, ये आप याद रखिएगा। अब देखते हैं नज्म, ठीक है, जिसका उन्वान है barish ki dua। ए दाता बादल बरसा दे, फसलों के परचम लहरा दे। तो ये बुक है सबरंग, आप समझ सकते हैं class 9 की। देश की दौलत देश की प्यारी, देश की दौलत देश की प्यारे, सुख रहे हैं सूख रहे हैं खेत हमारे, इन खेतों की प्यास बुझा दे, ए दाता बादल बरसा दे। यूं बरसें रहमत की घटाएं, दाग पुराने सब धुल जाएं, अब के बरस वो रंग जमा दे, ए दाता बादल बरसा दे। खेतों को दानों से भर दे, मुर्दा ज़मीं को जिंदा कर दे, तू सुनता है सबकी दुआएं, दाता हम क्यों खाली जाएं। यानी खुदा से ये मुखातिब हैं। हमको भी मेहनत का सिला दे, ए दाता बादल बरसा दे। शायर का नाम यहाँ भी लिखा है नासिर काज़मी, ठीक है। अब हम बात करेंगे गाइस नज्म के बारिश, जो कि barish ki dua है नज्म, उसका खुलासा। तो चलिए हम शुरू करते हैं यहाँ से। नज्म barish ki dua नासिर काज़मी ने लिखी है। इस नज्म में शायर खुदा से बारिश के लिए दुआ कर रहा है। शायर खुदा से इल्तिजा कर रहा है कि ए खुदा अपनी रहमत की बारिश बरसा दे। इल्तिजा यानी कि रिक्वेस्ट, जिससे कि खेतों में घड़ी खड़ी फसलें, यानी खेतों में जो फसल है, खड़ी फसलें जो कि हकीकत में देश यानी वतन के अजीज़ दौलत हैं। ज़ाहिर है कहीं भी कृषि देश जहाँ भी होता है, यानी जहाँ फसल होती है, इंडिया, पाकिस्तान या बांग्लादेश या हमारे यहाँ भी अच्छी ज़मीन है, ठीक है, तो वहाँ के लिए सबसे बड़ी दौलत क्या है? यही है, ठीक है, फसलें। वो सूखने से बच जाएं और बारिश के पानी से हरी भरी होकर लहलहाने लगें और हमारे पुराने दुख दर्द ख़त्म हो जाएं और बारिश के पानी में इस तरह ढल जाएं जैसे पानी में पुराने दाग धब्बे धुल जाते हैं। यहाँ पे धुल होता है, ठीक है, तो ये डाल नहीं है, पेश है। दाल और दुचश्मी है, धू और लाम, धुल, ठीक है, मैंने ढुल पढ़ दिया था, सॉरी फॉर that. शायर खुदा से ऐसी रहमत वाली बारिश मांग रहा है जिससे सूखी बंजर ज़मीन भी हरी भरी और ज़रख़ेज़ हो जाए और सारे खेत गल्ला से भर जाएं। गल्ला यानी कि जो खेतों का जो निकलता है, जैसे कि धान से चावल निकलता है और गेहूं की फसल से गेहूं या उसके बाद हम आटा लेते हैं, ठीक है। शायर खुदा से कह रहा है कि ए खुदा, तू सबकी गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, दुआएं सुनता है और कबूल करता है, तो हमें भी नामुराद ना कर और हमें भी हमारी मेहनत का बदला अपनी रहमत की बारिश की शक्ल में अता कर दे। तो गाइस ये था आपका क्या, ये था आपका खुलासा। अब अगली वीडियो में हम देखेंगे नज़्म का मरकज़ी ख्याल। तब तक खुश रहें, आबाद रहें, हमारे वीडियो को देखते रहें। Bye bye, take care.